ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। सभी भक्त दोनों हाथ जोड़कर आंखें बंद करके मेरे साथ बोलिए, ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। जय जय श्री राधा रमण, जय जय नवल किशोर, जय गोपी चित चोर प्रभु, जय गोपी चित चोर प्रभु, जय जय माखन चोर, जय जय माखन चोर। श्री कृष्ण चंद्र भगवान की, जगत गुरु srila prabhupada की। उपस्थित भगवत कथा अनुरागी पधारे हुए भक्तवृंद, इस सभा को सुशोभित करने वाले अंतर्राष्ट्रीय कृष्ण भावनामृत संघ इस्कॉन के वरिष्ठ भक्तगण, देश विदेश से बड़ी भारी मात्रा में यूट्यूब, फेसबुक आदि के माध्यम से वर्तमान एवं भविष्य में इस भागवत कथा का श्रवण करने वाले समस्त श्रोतागण एवं भगवत प्रेम, कृष्ण प्रेम प्राप्त करने हेतु एवं अपने प्रिय पितरों का उद्धार करने हेतु जो प्रत्येक संतानों का कर्तव्य है, ऐसे पितृमोक्ष और भगवत प्रेम प्राप्त करने हेतु भागवत कथा का आयोजन करने वाले mumbai निवासी जाजल परिवार का हम स्वागत करते हैं।
जिनमें से प्रमुख हैं हमारे समक्ष, हमारे सामने बैठे हैं विनोद राय जी, विनोद राय जाजल, उनकी धर्मपत्नी माताजी हंसा जाजल जी और इनकी दोनों सुपुत्री जयश्री और स्वाति। तो ये छोटे से परिवार ने ये बहुत सुंदर पितृमोक्ष और भगवत प्रेम प्राप्त करने हेतु इस भागवत कथा का आयोजन किया है। सो Shrimad Bhagwat katha के इस प्रथम दिवस में आप सभी भक्तों का इस कथा में स्वागत एवं आप सभी भक्तों के चरणों में हमारा प्रणाम। Shrimad Bhagwat katha श्रवण करने के लिए पात्रता होनी अत्यंत आवश्यक है। केवल भागवत कथा ही नहीं, अभी तो इस दुनिया में किसी भी वस्तु को धारण करने के लिए कोई पात्र चाहिए। चाहे संसार में मान लो दूध खरीदने जाते हैं, चाहे फ्री में दूध मिल रहा हो या पैसे चुकाकर हम दूध खरीदें, उस दूध को लेने के लिए कोई पात्र चाहिए। जब साधारण वस्तु के लिए पात्र की आवश्यकता है तो Shrimad Bhagvat जैसे दिव्य ग्रंथ को पूर्ण रूप से प्राप्त करने के लिए या जीवन में आत्मसात करने के लिए पात्रता होनी अत्यंत आवश्यक है। और भक्तों, ये पात्रता क्या है? ये पात्रता है पवित्रता। जब तक हमारी पात्रता नहीं होगी या हमारे अंदर पवित्रता नहीं होगी, तब तक हम भागवत को पूर्ण रूप से आत्मसात नहीं कर सकते, या दूसरे शब्दों में हम भागवत का पूर्ण रूप से लाभ नहीं ले सकते। सो पात्रता होना और पवित्रता होना ये अत्यंत आवश्यक है। प्रश्न हो सकता है कि ये पवित्रता, ये पात्रता कहाँ से आएगी जिससे हम भागवत को पूर्ण रूप से समझ सके, आत्मसात कर सके। सो ये पात्रता कहाँ से आएगी? भक्ति रसामृत सिंधु में हमारे आचार्य रूप गोस्वामी लिखते हैं, ऋषिकेण ऋषिकेश सेवनम भक्तिर उच्यते। भक्तों, ये इंद्रिया, ये शरीर, हमारे जीवन में जितनी भी शक्ति, बुद्धि, सामर्थ्य है, ये सब कुछ देने वाले एकमात्र भगवान कृष्ण है।
और इसलिए भगवान कृष्ण को ऋषिकेश कहा जाता है। ऋषि का अर्थ होता है इंद्रिया और ईश का अर्थ होता है स्वामी। हमारी सारी इंद्रियों के स्वामी भगवान कृष्ण है। यदि हम हमारी इंद्रियों को पवित्र करना चाहते हैं, यदि हम हमारी इंद्रियों की पात्रता बनाना चाहते हैं ताकि हम भागवत को आत्मसात कर सके या भागवत को पूर्ण रूप से लाभ ले सके, तो कहते हैं सेवनम भक्तिरुच्यते। ये इंद्रिय प्रदान करने वाले भगवान ऋषिकेश भगवान कृष्ण की सेवा करनी चाहिए। जब तक भगवान और भक्तों की सेवा नहीं करेंगे तब तक हमारे जीवन में न पात्रता आएगी न पवित्रता आएगी। इसलिए इस भागवत को पूर्ण रूप से, वैसे भागवत सबको मिल रहा है, ये सबके लिए ओपन है, लेकिन भागवत सुनने वाले हजारों लोग हैं, हजारों लोगों को समान रूप से फल तो नहीं मिलता। सभी लोगों के फल में अंतर होगा और उस व्यक्ति को अधिक फल मिलेगा जिनके जीवन में पात्रता है, पवित्रता है। तो यह पात्रता सेवा करने से आती है। मैं आपको दो दृष्टांत दूंगा Shrimad Bhagvat में से। Shrimad Bhagvat में ऐसा वर्णन है कि जब हेमंत महीना शुरू हुआ, हमारे भारत में छह ऋतुया ऋतु होती हैं, जब हेमंत महीना शुरू हुआ तो ब्रज की सारी गोपियां कात्यायनी देवी की पूजा करने लगी। हेमंते प्रथमे मासी नंद गोप कुमारिका, वहाँ की जितनी भी गोपियाँ थीं वो सब सेवा करने लगी और लगातार उन गोपियों ने एक महीने तक सेवा की और एक महीने तक सेवा करने से उस महीने के अंतिम दिन में जब यमुना के बर्फीले ठंडे जल में वे स्नान कर रही थी और उस समय भगवान श्री कृष्ण उनकी सेवा से प्रसन्न हुए। यद्यपि कृष्ण गोपियों के साथ अनेक वर्षों से ब्रज में रहते थे, लेकिन गोपियों ने जब कृष्ण की सेवा की, और सेवा भी किस भाव से? समर्पण भाव से। भक्तों, ये एक बहुत बड़ा साइंस है कि सेवा में भी बहुत प्रकार के भाव होते हैं। कई बार कुछ लोग सेवा करते हैं, मेरा यश हो जाए, मेरा नाम हो जाए, समाज में दो पांच लोग मुझे पहचानने लगे, जानने लगे। लेकिन गोपियों ने कृष्ण की जो सेवा की वो समर्पण भाव से की।
और इतना समर्पण भाव ये पूरे भागवत में या गोपियों के जीवन में सबसे अधिक समर्पण यदि प्रस्तुत किया गया, गोपियों का सबसे अधिक समर्पण हुआ तो इस लीला में जिस समय एक महीने तक गोपियों ने सेवा की, गोपियां यमुना में स्नान कर रही थी और उस समय कृष्ण ने गोपियों के वस्त्र को चुरा लिया, आप सब जानते हैं। और वस्त्र चुराकर कृष्ण कदम के वृक्ष के ऊपर बैठ गए। और उस समय अब कृष्ण की अंतिम परीक्षा थी। कृष्ण ये जानना चाहते थे कि ये गोपियां मुझे कितनी समर्पित है। छोटा मोटा समर्पण तो देखे, लेकिन आज गोपियों की अंतिम परीक्षा। और उस समय कृष्ण ने कहा कि गोपियों, यदि आपको अपने वस्त्र चाहिए तो मेरे पास आकर ले लो। ब्रज की पूर्ण रूप से सुसंस्कृत गोपियां भगवान श्री कृष्ण के सामने पूर्ण रूप से समर्पित होकर उन वस्त्रों को लिया। और कृष्ण ने देखा जब समर्पण भाव से गोपियों ने सेवा की है, उस समय कृष्ण ने कहा, गोपियों मैं आपसे पूर्ण प्रसन्न हूँ और इस प्रसन्नता के कारण, तुम्हारे इस समर्पण के कारण, जो लीला, जिस लीला का सौभाग्य मैंने किसी को नहीं दिया, वह लीला का सौभाग्य मैं आपको दूंगा। और उस दिन कृष्ण ने गोपियों से वादा किया कि शरद पूर्णिमा के दिन मैं आप सबको बुलाऊंगा और आप सबके साथ रास लीला करूंगा। भक्तों, कृष्ण के साथ रास में सबका स्थान नहीं है। गोपियों का पूर्ण रूप से समर्पण और गोपियों की तन तोड़ सेवा कृष्ण ने जब देखी, तब जाकर कृष्ण ने रास लीला का सौभाग्य गोपियों को प्रदान किया और वादा किया कि मैं आपको बुलाऊंगा, हम रास लीला करेंगे। और फिर तो गोपियां राह देखती थी कि कब कृष्ण हमें बुलाएंगे, कब कृष्ण हमें बुलाएंगे। जैसे आप सब भक्त पिछले चार दिन से राह देख रहे हो कि कब भागवत कथा शुरू होगी, कब भागवत कथा शुरू होगी, ठीक उसी प्रकार गोपियां राह देख रही थी कब कृष्ण हमें बुलाएंगे। सो मेरे कहने का भाव यह है कि रास लीला जैसी उच्च दिव्याति दिव्य लीला में पार्टिसिपेंट तब प्राप्त हुआ गोपियों को जब उनकी पात्रता और पवित्रता हुई, और ये पात्रता पवित्रता सेवा करने से प्राप्त होती है। दूसरा दृष्टांत आप सब जानते हैं, mahabharat के युद्ध में लगभग कौरव और पांडवों की सारी सेना विध्वंस हो गई। और mahabharat के युद्ध के कुछ दिन के बाद पांचों पांडव हिमालय और फिर स्वर्गारोहण करते हुए वैकुंठ चले गए।
भक्तों, केवल दो लोग बचे थे। वहाँ दूसरी ओर भगवान श्री कृष्ण भी अपनी सारी लीला समाप्त करके चले गए। यादव कुल अपने आप में ही युद्ध करके समाप्त हो गया। कृष्ण के परिवार में वज्रनाभ जी बचे और पांडवों के परिवार में परीक्षित बचे। कौरव, पांडव, यादव वंश ये सब कुछ चले जाने के बाद केवल दो बंदे बचे थे, कृष्ण के पास वज्रनाभ और दूसरी ओर पांडवों के वंशज परीक्षित। अब ऐसी कथा है कि गिरिराज गोवर्धन की तलेटी में, ब्रज वृंदावन में गोवर्धन की तलेटी में उद्धव जी वज्रनाभ और गोपियों को भागवत कथा सुना रहे थे। आज भी जब आप गोवर्धन परिक्रमा करोगे ना, तो गोवर्धन परिक्रमा में आप यदि परिक्रमा कुसुम सरोवर से प्रारंभ करते हो या फिर आप गोवर्धन परिक्रमा राधा कुंड श्याम कुंड से प्रारंभ करते हो, तो वहाँ से प्रारंभ करते हुए सबसे पहले तो मानसी गंगा, मानसी गंगा में स्नान करके फिर आप आगे बढ़ोगे तो चकलेश्वर महादेव, फिर आप आगे बढ़ोगे तो मुखारविंद का दर्शन होगा और फिर आप आगे बढ़ोगे दान घाटी का दर्शन करते हुए गोवर्धन के बिल्कुल निकट चलते हुए आप गोविंद कुंड पहुंचोगे। गोविंद कुंड पहुंचकर निकट से भगवान का दर्शन करके, श्रीनाथ जी का दर्शन करके फिर आगे बढ़ोगे, चलते चलते पहुंचेंगे पुछरी का लोटा। पुछरे के लोटे से फिर आपके पास दो ऑप्शन है, बाय रोड चलो या गोवर्धन को सटकर चलो। तो प्रायः रोड से आप मत जाओ, वहाँ ट्रैफिक है, मैं आप सबको अंदर से चलाता हूँ। आप बिल्कुल गोवर्धन का दर्शन करते करते अब थोड़ा सा आगे चलेंगे, अनेकों बंदर दिखेंगे, गौ माता का दर्शन होगा और चलते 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 थोड़ा सा जूस पीते हुए, गन्ने का जूस पीते हुए, थोड़ा सा प्रसाद पाते हुए चलते चलते फिर हम पहुँचेंगे जतीपुरा। जतीपुरा में जहाँ पर हम सब लोग वो पानी वाला दूध भगवान को चढ़ाएंगे, क्योंकि वहाँ पर थोड़ा सा पानी डालते हैं। तो हम साथ में यदि हम प्योर दूध लेकर जाएंगे तो अच्छे से सेवा कर पाएंगे। तो फिर जतीपुरा में हमने भगवान को सुंदर दूध चढ़ाया, मत्था टेका, प्रणाम किया और फिर से आशीर्वाद लेकर हम आगे बढ़े। और फिर से चलते चलते जब जतीपुरा से आधा घंटे तक चलेंगे फिर आएगा उद्धव कुंड। जब उद्धव कुंड आता है तो भक्तों को बड़ी प्रसन्नता होती है, उद्धव कुंड आ गया, उद्धव कुंड आ गया। प्रसन्नता इस बात की नहीं होती कि उद्धव कुंड आया, प्रसन्नता इस बात की होती है कि अब परिक्रमा समाप्त होने का टाइम आ गया, क्योंकि उद्धव कुंड आते ही फिर परिक्रमा समाप्त होने का समय होता है। और फिर उद्धव कुंड के बाद तुरंत थोड़ी देर के बाद राधा कुंड और श्याम कुंड की परिक्रमा और फिर कुसुम सरोवर गोवर्धन परिक्रमा समाप्त हो जाती है। तो चलो अच्छा है, इस बहाने मानसिक गोवर्धन परिक्रमा करने का अवसर मिला।
अब <clears throat> देखिए, मैं रोज कुछ ना कुछ डिमांड करता हूँ, अब बात आई है इसलिए डिमांड कर दूँ। आने वाले कार्तिक महीने में यूँ तो आप लोग ब्रज परिक्रमा चार दिन पाँच दिन करते होंगे, कभी सात दिन दस दिन करते होंगे, ठीक है। और तीस पर भी आप लोगों को ब्रज में जाने का टाइम कहाँ मिलेगा, क्योंकि ऑफिस से कुछ लोग अमेरिका, mumbai यहाँ वहाँ रहते हैं। तो इस बार 2020 में हम आपको एक महीने तक ब्रज परिक्रमा कराएंगे और ये एक महीने तक ब्रज, ब्रज परिक्रमा जो है घर बैठकर कराएंगे। जैसे अभी हमने संक्षिप्त में परिक्रमा की ना, तो घर बैठकर आपको स्क्रीन पर दिखाते हुए हमारा एक बंदा, अब ये तो मेरी इच्छा है, मैं निवेदन करता हूँ अमित नारायण प्रभु मेरे सामने बैठे हैं कि जैसे जैसे हम यहाँ पर कथा कर रहे हैं तो आपका एक बंदा वहाँ पर कैमरो लेकर होना चाहिए और ज-, वहाँ पर उस स्थान पर वह, वो भी लाइव होना चाहिए और उस स्थान को देखते हुए जैसे हम लोग ब्रज के उस स्थान पर बैठे हैं और वहाँ बैठकर हम सब एक महीने तक लगातार, अ, ब्रज की परिक्रमा करेंगे। शायद हम शरीर से भी ब्रज में चले जाएं तो उतनी डिटेल में ब्रज के विषय में नहीं सुन पाएंगे, लेकिन घर बैठकर लाइव ब्रज का दर्शन करते हुए, क्योंकि ये कोरोना का कहर है इसलिए हम सब लोग प्रैक्टिकल फिजिकली तो नहीं जा सकते हैं, तो इस साल मेरे मन में ये विचार आ रहा है कि हम एक महीने तक कार्तिक महीने में, कार्तिक महीना जैसे ही शुरू होगा सो कार्तिक महीने में हम ब्रज परिक्रमा करेंगे। सो ये मेरी इच्छा है, आप सब लोग आशीर्वाद दीजिएगा और आप सब लोग सहयोग कीजिएगा कि ये एक महीने की हमारी यात्रा परिक्रमा सफल हो। ये कोई सोची समझी बात नहीं है, ये भागवत पर बैठे हैं और मन में विचार आया, हमने प्रस्तुत कर दिया, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। मैं ये कह रहा था कि गिरिराज गोवर्धन की तलेटी में, अ, उद्धव, उद्धव जी वज्रनाभ और गोपियों को कथा सुना रहे थे, क्योंकि गोपियों को भगवान कृष्ण का विरह हो रहा था और कृष्ण के विरह में एक कृष्ण कथा ही तो थी जो गोपियों को जीवित रखने का काम करती थी। गोपी गीत में भी कहा ना, कृष्ण तव कथा अमृतम तप्त जीवनम। कृष्ण आपके विरह में तो हम कब की मर जाती, लेकिन आपके विरह में आज हम जी रही हैं। तो इसका एक ही कारण है, आपकी कथा हमें जिला रही है। भक्तों, शुद्ध भक्तों के जीवन में भक्तों का जीवन भगवत कथा से चलता है। कथा ही भक्तों के प्राण है। मैं श्री चैतन्य महाप्रभु के विषय में कहूँ, चैतन्य महाप्रभु के अंतिम जीवनी में वे भक्त के रूप में आए थे। राधा रानी का भाव था, सो भक्त बनकर महाप्रभु आए। वो जगन्नाथपुरी में जब वे गंभीरा में रहते थे तो अपने अंतिम जीवनी में कृष्ण का विरह बहुत सताता था।
जैसे ही कृष्ण की याद आती वे रोने लगते, वो चिल्लाने लगते कि कहाँ जाऊं, कहाँ पाऊं ब्रजेंद्र नंदन, इस श्याम सुंदर ब्रजेंद्र नंदन को मैं कैसे प्राप्त करूं। महाप्रभु बड़ा अफसोस करते हुए कहते थे कि जीवन का लंबा समय बीत गया, बुढ़ापा आ गया, संसार से वैराग्य नहीं हुआ, कृष्ण से अनुराग नहीं हुआ। मुझे इन आंखों से कृष्ण को देखना है, मुझे कृष्ण का अनुभव करना है। और आज इस शरीर से यदि कृष्ण का दर्शन नहीं हो पा रहा है तो ये शरीर कुछ काम का नहीं है। जरूर जाऊँ सु जीवन जानकी नाथ, जिए जग में तुमरो बिनु भय। जानकी नाथ राम और सीता की सेवा और दर्शन यदि इन आंखों से न हो पाए तो ये शरीर क्या काम का। जो नहीं मेरे राम का वो नहीं कछु काम का। इस भाव से चैतन्य महाप्रभु जब अपनी आंखों से कृष्ण का दर्शन नहीं कर पाते थे, अपने मस्तक को उस गंभीरा घर की दीवारों के साथ पटकने लगते थे और अपने मस्तक को पटक पटक के खून की धारा बहने लगती थी। ये सोचते थे कि इसे तो मर जाना ही बेहतर है यदि कृष्ण का दर्शन न हो। और भक्तों, चैतन्य चरितामृत में वर्णन है कि उस समय जब महाप्रभु को कृष्ण का विरह सताता था और बिल्कुल मरने का ये इच्छी इच्छा हो जाती थी, उस समय उनके निकट रहने वाले स्वरूप दामोदर और राय रामानंद श्री चैतन्य महाप्रभु को भागवत सुनाते थे। और ऐसा वर्णन है, महाप्रभु जैसे ही भागवत सुनते थे उनको भगवान कृष्ण की अनुभूति होने लगती थी, कृष्ण का दर्शन होने लगता था। तो चाहे महाप्रभु हो, चाहे गोपियां हो, चाहे कोई शुद्ध भक्त हो, इनका जीवन भगवान श्री कृष्ण की कथा है। तो उद्धव जी गोवर्धन की तलेटी में बैठकर गोपियों को भागवत कथा सुना रहे थे। और भक्तों, ये बात परीक्षित महाराज को पता चली। उन दिनों पांडव चले गए थे, परीक्षित का राज्य चल रहा था और परीक्षित महाराज को ये बात पता चली और परीक्षित महाराज उद्धव जी के पास गए, उनके चरणों में बैठे और कहा, महाराज आप कथा सुना ही रहे हो तो हमें भी कथा सुनाओ। तो जैसे ही परीक्षित बैठे, ध्यान से सुनिएगा, उद्धव जी ने कहा, परीक्षित आप कथा मत सुनिए। अब देखिए, भगवान के इतने शुद्ध भक्त हैं उद्धव। उद्धव भगवान कृष्ण के मित्र हैं। परीक्षित ने कहा कि आप कृष्ण के मित्र हो, कृष्ण की निकटतम बातों को जानते हो, आपके मुख से कथा सुनना ये मेरा सौभाग्य होगा, आप क्यों मना कर रहे हैं?
तब उद्धव जी ने कहा, परीक्षित, परीक्षित कलयुग का प्रभाव प्रारंभ हो चुका है और अभी भी संसार में अनेकों असुर बचे हैं, अनेकों शत्रु बचे हैं। सो परीक्षित, उद्धव जी ने क्या कहा परीक्षित को? परीक्षित, आप अभी भागवत मत सुनो, अभी आप जाओ और सीमा बॉर्डर पर रहकर इस देश की रक्षा करो, संसार की रक्षा करो। आप क्षत्रिय हो और आपका धर्म है ये सेवा करना, क्योंकि यदि आप ये सेवा नहीं करोगे तो मैं भागवत बोल नहीं पाऊंगा, गोपियां कथा सुन नहीं पाएगी, भक्त भक्ति नहीं कर पाएंगे। सो परीक्षित, अभी तुम्हें कथा सुनने की जरूरत नहीं है, तुम जाओ और सेवा करो। उद्धव जी ने महाराज परीक्षित को भागवत नहीं सुनाई और कहा कि तुम जाकर सेवा करो, क्योंकि उद्धव जी जानते थे कि बिना सेवा के यदि भागवत सुन भी लिया जाए तो वह उतना फल प्रदान नहीं करेगा जितना सेवा करने के बाद भागवत सुनने का फल मिलता है। सो जाओ सेवा करो। परीक्षित ने कहा, मैं चलो आपकी आज्ञा से मैं सेवा करूंगा, लेकिन मैं सेवा करूंगा ये कथा तो मैं चूक जाऊंगा, आप तो कथा समाप्त कर दोगे। तब भगवान श्री कृष्ण के मित्र और भक्त कृष्णस्य दयित सखा उद्धव बुद्धि सत्तम, उद्धव जी ने कहा, परीक्षित तुम चिंता मत करो, परीक्षित मेरे कहने पर तुम जाओ और सेवा करो, और सेवा करने का फल मैं वरदान देता हूं। अरे मैं तो क्या हूं, मेरे से भी श्रेष्ठ शिव और शिवजी से भी श्रेष्ठ सुखदेव गोस्वामी तुम्हें भागवत कथा का श्रवण कराएंगे। ये मैं तुम्हें वरदान देता हूं, ये मैं आशीर्वाद देता हूं। सो उद्धव जी ने वरदान दिया, परीक्षित महाराज ने सेवा की और सेवा करने के कारण ही महाराज परीक्षित को सुखदेव गोस्वामी का मिलन हुआ और सुखदेव जैसे महान संत के मुख से भागवत कथा श्रवण करने का पूर्ण लाभ प्राप्त हुआ। तो भक्तों, गोपियों ने सेवा की, भगवान मिले, परीक्षित महाराज ने सेवा की, भागवत मिला। ये भागवत जो है सेवा करने से आत्मसात होता है, सेवा करने से ये भागवत का पूर्ण लाभ मिलता है। तो मैं बड़ा हृदय से प्रसन्न हूँ कि ये जो ऑनलाइन सीरीज चली है, ये जो प्रथा प्रारंभ हुई है, इस प्रथा में ये दोनों कार्य हो रहा है। गो सेवा भगवान श्री कृष्ण की सबसे उत्तम सेवा है। जैसे उस दिन मैंने कहा था कि यदि तारतम्य दृष्टि से पूछा जाए तो मंदिर जो है वो भगवान की ऑफिस है और गौशाला जो है वो भगवान कृष्ण का अपना घर है। इसलिए कृष्ण ने अपने घर का नाम क्या रखा? गौलोक वृंदावन।
कृष्ण जहाँ रहते हैं ना, उस लोक का नाम है गौ लोक। वो गाय का लोक है, वो गौ माता का लोक है। और ये जो भजन भक्ति करके हम गोलोक वृंदावन जाएंगे तो वहाँ जाकर और कुछ नहीं, केवल गौ माता की सेवा करनी है। तो फिर वहाँ जाकर जो सेवा करनी है वो सेवा यहीं से ही क्यों न प्रारंभ करें। और यहीं से प्रारंभ यदि करते हैं तो हमें गोलोक में वास मिलता है। सो कहने का अर्थ यह है कि हमारे ये जाजल परिवार ने बहुत सुंदर वैष्णवों की और भगवत भगवान को प्रिय ऐसी गौ माता की सेवा की है। और इस प्रकार की सेवा करने से भागवत सुनने की पात्रता मिलती है, पवित्रता मिलती है। और केवल एक बार सेवा करने से जाजल जी कुछ नहीं होगा, बार बार करना होगा, जीवन भर करना होगा। सो खैर मैं कोई इतना ये नहीं कह रहा हूँ, लेकिन जस्ट शास्त्र का ये सिद्धांत है कि सेवा करने से पात्रता मिलती है, पवित्रता आती है और भागवत सुनने का पूर्ण लाभ मिलता है। और ये सारा आयोजन बहुत सुंदर वैदिक रूढ़ी से हो रहा है कि आप, आप जो मेहनत करके, परिश्रम करके जो अर्थ अर्जन करते हैं वो गौ माता की सेवा करें और फिर भागवत सुने। तो बहुत सुंदर ये आयोजन, मैं हृदय से बहुत अत्यंत प्रसन्न हूँ कि एक वैदिक आयोजन यहाँ पर हो रहा है। सो आइए विनोद राय जी, हंसा जी, जयश्री जी, स्वाति जी, इन पूरे परिवार के सहयोग से ये सुंदर भागवत कथा का आयोजन हुआ है, इसका हम लाभ लें। जैसे गोपियां राह देख रही थीं कि कब कृष्ण हमें बुलाएंगे, और महाराज परीक्षित को भी जब श्राप मिला ना, मैं आपको प्रसंग याद कराऊं, कथा से आप सब लोग परिचित हो भक्तों, परंतु उस प्रसंग में ऐसा वर्णन है कि महाराज परीक्षित को जब श्राप मिला तो महाराज परीक्षित को वो बहुत अच्छा लगा। ऐसा वर्णन है कि तत्साधु मनिए, महाराज परीक्षित ने अपने मन में विचार किया कि बहुत अच्छा हुआ मुझे श्राप मिला है, और वास्तव में ये श्राप नहीं, ये भगवान की कृपा है। नहीं तो मैं मेरे घर और राज्य में इतना रचा पचा था, इस राज्य को चलाने में मैं इतना एंगेज था, बिजी था। अच्छा हुआ मुझे श्राप मिला, क्योंकि ये समीक के पुत्र श्रृंगी का श्राप विरक्ति कारणम मेरे लिए बहुत बड़े वैराग्य का कारण बन गया। यूं तो मुझे संसार से वैराग्य नहीं आने वाला था, लेकिन मेरे जीवन में ये जो दुर्घटना घट गई ये मेरे लिए वैराग्य का कारण बन गया, और वैराग्य ही मुक्ति का कारण बन जाएगा। भक्तों, हमारे जीवन में परीक्षित महाराज की तरह जब कोई अघट घटना घटती है, जैसे अभी कोविड नाइन्टीन से सब परेशान है, कोरोना से, और भी जीवन में कोई अघट घटना घटे, तो परीक्षित महाराज की तरह हमें सोचना चाहिए कि चलो जो भी हुआ ये भगवान की कृपा है, भगवान का आशीर्वाद है, नहीं तो हम संसार से कभी दूर न हटते। आज जीवन में ये दुर्घटना घटी जिससे मुझे भागवत सुनने का अवसर तो मिला, भक्ति करने का अवसर तो मिला। सो महाराज परीक्षित अपने आप को सौभाग्यशाली माने और सौभाग्यशाली मानकर घर पर नहीं रहे। महाराज परीक्षित तुरंत अपने घर को छोड़कर कहाँ गए? भागीरथी गंगा के तट पर चले गए। हस्तिनापुर से सीधे हरिद्वार शुक्रताल पहुंचे गंगा के तट पर। अब यहां पर प्रश्न हो सकता है कि महाराज परीक्षित गंगा के तट पर क्यों गए? महाराज परीक्षित गंगा का आश्रय क्यों लिए? महाराज परीक्षित के जीवन में मौत निकट आई न, तो उन्होंने माँ गंगा का आश्रय लिया। कारण बहुत सारे हैं, लेकिन एक मुख्य कारण मैं आपको बताऊं कि जिसे जिसे भगवान की प्राप्ति करनी है, ध्यान से सुनिएगा, जिसे भगवान की प्राप्ति करनी है, सो भगवान की प्राप्ति करने की इच्छा वाले को भगवान के चरणों का जिसने आश्रय लिया है, ऐसे शुद्ध भक्तों की का आश्रय ग्रहण करना होगा। क्योंकि माँ गंगा भगवान कृष्ण के चरणों से निकली है, जिसका संपर्क, जिसका संबंध सीधे भगवान के चरणों से है गंगा नदी का, तो जिसका संबंध और संपर्क सीधे भगवान से है, ऐसी गंगा या ऐसे भगवान के शुद्ध भक्तों का हम आश्रय लेते हैं तो निश्चित हमें भगवान की प्राप्ति हो सकती है। इसलिए ईश्वर प्राप्ति करने के लिए ईश्वर का आश्रय लिए हुए किसी शुद्ध भक्तों का हमें आश्रय। कुछ दिन पहले हमने सुना था ना कि उस ग्राह ने कुछ नहीं किया, केवल गजेंद्र के चरणों को उसने पकड़ा तो बिना कुछ किए भगवान के धाम को प्राप्त कर गया। शुद्ध भक्तों का आश्रय ग्रहण करेंगे तो निश्चित हम भगवान को प्राप्त करेंगे। महाराज परीक्षित बुद्धिमान थे, इसलिए उन्होंने गंगा का आश्रय लिया। भागीरथी गंगा के तट पर बैठकर शुकदेव गोस्वामी के मुख से भागवत कथा सुनना प्रारंभ किए। अब भक्तों, महाराज परीक्षित ने अनेकों प्रकार की जिज्ञासा की। जिज्ञासा करते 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 हम भी जब से ये ये लॉकडाउन शुरू हुआ है तब से भागवत प्रथम स्कंद प्रथम श्लोक से हमने शुरू किया है और करते करते हम लोग आठवें स्कंद में पहुंचे हैं और आठवें स्कंद का अब अंतिम अध्याय बाकी है। और भक्तों, योगानुयोग तो देखो, आप योग तो देखो, कि ये कथा कराने वाले, इस कथा के आयोजक हैं हमारे जाजल परिवार, और उसमें भी स्वाति माता जी जो मुख्य रूप से यात्रा और इसमें भाग लेती हैं। तो ये हैं mumbai में रहने वाले लोग। और हमारा महाराष्ट्र और mumbai जो है मछली में बड़ा फेमस है। महाराष्ट्र में, mumbai में आप किसी लोकल ट्रेन में जाइए, किसी मार्केट में जाइए, तो वहाँ पर मछली बहुत मिलती है। आप लोकल ट्रेन में तो हम रोज़ सफ़र करने वाले लोग mumbai के, और कोई आप कितना भी परफ्यूम डालो लेकिन वो परफ्यूम कहाँ दूर रह जाएगा, मछली की दुर्गंध या सुगंध पहले आएगी। तो हमारी स्वाति माता जी के भाग में ये मछली की कथा आई है, और तब से मेरे मन में हो रहा है कि ये स्वाति माता जी जो है मछली वाली बाई है, ये जो है मछली उनके भाग में। तो एक, एक योगानुयोग mumbai के आयोजक हैं और mumbai के आयोजकों के भाग्य में मत्स्य अवतार की कथा। यूँ तो ये मत्स्य अवतार की कथा ढाई मिनट होती है, आप कभी कोई कथा सुनिए, हाँ, वैसे तो होती ही नहीं है, लेकिन मान लो कोई कथा करे तो ढाई मिनट में बस राजा सत्यव्रत थे और उनको प्रणाम करते हुए हाथ में मछली आई, धीरे धीरे बड़ी होने लगी, समुद्र में फेंक दिया और प्रलय के समय उन्होंने सबको तैराया, खत्म हो गए मत्स्य अवतार। लेकिन क्योंकि हमारे स्वाति माता जी का भाव है और पितृमोक्ष और उनको भगवत प्रेम प्राप्त करने हेतु तो इस कथा का आयोजन किया है, इसलिए हमने सोचा कि इस मत्स्य अवतार की कथा को थोड़े विस्तार से क्यों न सुना जाए, है ना। तो हम प्रयास करेंगे दो दिन, तीन दिन, चार दिन, जितना भी हो सकता है। शुरू करना ये हमारा धर्म है, ख़त्म करना ये भगवान के हाथों में है। लेकिन ये मत्स्य अवतार की कथा को थोड़ा सा डिटेल में हम सुनेंगे। मेरी भी जिज्ञासा है और शायद आप लोगों की भी जिज्ञासा होगी, तो इस मत्स्य अवतार की कथा को थोड़ा सा डिटेल में सुनकर फिर हम समय मिला तो कथा की ओर आगे बढ़ेंगे इन सात दिन के दौरान। तो भक्तों, इस सात दिन में हम जो कथा सुनने वाले हैं, ये कथा एक मछली की है, मत्स्य अवतार की कथा। लेकिन वो कोई साधारण मछली नहीं है। वो कैसी मछली है? जयदेव गोस्वामी ने गीत गोविंद का ओपनिंग जो है इस मछली से किया है। ये जो मेरे पीछे मछली है ना, गीत गोविंद जैसा दिव्य ग्रंथ उसने मछली से प्रारंभ किया। जयदेव गोस्वामी कहते हैं, प्रलय पयोधि जले धृतवानसि वेदम विहित वही चरित्रमखेदं प्रलयपयोधिजले धृतवानसि वेदं। विहित वहित्र चरित्रमखेदं केशवधृता मीन शरीर जय जगदीश हरे, जय जगदीश हरे, जय जगदीश हरे। गाइए। जय केशवधृता मीन शरीरा जय जगदीश हरे, जय जगदीश हरे, जय जगदीश हरे। सो इस प्रकार गीत गोविंद जैसे इस अद्भुत ग्रंथ का प्रारंभ श्री जयदेव गोस्वामी ने इस मीन अवतार से किया, मछली के इस अवतार से, मत्स्य अवतार से। आइए मत्स्य अवतार के विषय में हम सुनना प्रारंभ करें। कुछ सात्विक तात्विक चर्चा करते हुए भागवत के एक अध्याय में मत्स्य अवतार की कथा है। और मजे की बात यह है, योगानुयोग दूसरा योग मैं आपको बताऊं कि इस मत्स्य अवतार की कथा में लगभग साठ पैंसठ श्लोक है। साठ पैंसठ श्लोकों में डायरेक्ट शुकदेव गोस्वामी ने परीक्षित को ये कथा सुनाई है। और आगे चलकर हम सुनेंगे कि महाराज सत्यव्रत ने भगवान मत्स्य को गुरु बनाया। अब ये कथा हम आगे आएगी कि ब्रह्मा जी के हाथों से सारे वेद चले जाएंगे और भगवान मत्स्य सारे वेदों को पुनः प्रस्थापित करेंगे। इस संसार में छोटा मोटा जो भी ज्ञान है, ये सारा ज्ञान यदि टीका है तो भगवान मत्स्य के कारण। अतः सत्यव्रत मुनि ने भगवान मत्स्य को गुरु बताया और गुरु बनाकर गुरु की क्या महिमा होती है सत्यव्रत मुनि ने आठ श्लोक में बताई। बहुत सुंदर। कल हम भक्तों की मीटिंग थी तो कल मैंने उनमें से एक दो श्लोक बताए थे, लेकिन बड़ा आनंद आ गया। <clears throat> वैसे इस्कॉन में, हमारे इस्कॉन में रोज सुबह मंगला आरती होती है। मंगला आरती में हम गुरुवाष्टकम गाते हैं।
वो गुरुवाष्टकम विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर के द्वारा आठ श्लोक लिखे गए हैं। संसार दावा नल्ली ढलोक वंदे गुरु श्री चरणारविंदम, ये हैं विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर का गुरुवाष्टकम। लेकिन भक्तों, भागवत में भी एक गुरुवाष्टकम है और वह गुरुवाष्टकम इसी मत्स्य अवतार की कथा में महाराज सत्यव्रत के मुख से निकला हुआ है। और आप समझ सकते हैं कि शुकदेव गोस्वामी जब गुरुवाष्टकम गाए, बोले, तो इसमें कितनी डेप्थ, कितना भाव और कितना फोर्स हो सकता है। तो इस कथा में, मत्स्य अवतार की इस कथा में आठ श्लोकों में गुरु की महिमा, गुरु की आवश्यकता, गुरु की महिमा का मंडन बहुत सुंदर तरीके से होगा। Shrimad Bhagvat में अष्टम स्कंध और चौबीसवें अध्याय में भगवान के यह दिव्य अवतार मत्स्य अवतार की कथा शुकदेव गोस्वामी महाराज परीक्षित को सुनाते हैं। कथा सुनाने से पूर्व परीक्षित महाराज जिज्ञासा करते हैं। बहुत सुंदर दो तीन श्लोक में जिज्ञासा है। आइए, राजो उवाच भगवत श्रोतुमिच्छामि हरे अद्भुत कर्मणा अवतार कथा माध्याम अवतार कथा माध्याम माया मत्स्य विडंबनम माया मत्स्य विडंबनम। महाराज परीक्षित शुकदेव गोस्वामी से कहते हैं कि शुकदेव जी, हे भगवान, कृपया करके आप मेरी जिज्ञासा को पूर्ण कीजिए। कहते हैं भगवन श्रोतुमिच्छामि, हे भगवंत मैं सुनने की इच्छा रख रहा हूँ। सबसे पहला शब्द ही बहुत सुंदर है। शुकदेव महाराज परीक्षित शुकदेव गोस्वामी को संबोधन देते हुए भगवन कह रहे हैं। आप सब देखते हैं हमारे देश में किसी को रिस्पेक्ट करने के लिए, किसी को आदर देने के लिए भगवन कहकर बुलाते हैं कि भगवंत आप यहाँ आइए, भगवंत आप ये कीजिए। परंतु यहाँ पर srila prabhupada ने स्पेशल नोट किया कि परीक्षित महाराज शुकदेव गोस्वामी को भगवंत क्यों कहते हैं? srila prabhupada कहते हैं भगवान अर्थात सर्वशक्तिमान। यहाँ पर भगवान का अर्थ है शक्तिमान। तो महाराज परीक्षित शुकदेव गोस्वामी को संबोधन देकर कहते हैं भगवंत अर्थात हे शुकदेव गोस्वामी आप सर्वशक्तिमान हो।
अब इसका अर्थ ये हुआ कि शुकदेव जी भागवत कथा बोल रहे हैं तो भागवत कथा बोलने में बुद्धि तो चाहिए, साथ ही साथ शक्ति भी चाहिए। srila prabhupada का ये कहना है। सो भागवत बोलने के लिए शक्ति भी और चाहिए ना। बेचारे शुकदेव जी तीन दिन तीन रात से कंटिन्यू बोले जा रहे हैं, बोले जा रहे हैं, तो भागवत के लिए शक्ति भी चाहिए। तो यहाँ पर परीक्षित महाराज कहते हैं कि हे भगवान, हे सर्वशक्तिमान शुकदेव जी, श्रोतुम इच्छामि। शुकदेव जी मैं मैं सुनना चाहता हूँ, श्रोतुम इच्छामि। देखिए परीक्षित ने कभी भी ऐसा नहीं कहा कि शुकदेव जी एक मंत्र मार के कोई फल खिला दो, शुकदेव जी आप मेरी पीठ पर एक हाथ घुमा दो, एक एक मतलब ढीका मार दो तो मेरा सब कुछ ठीक हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं कहा। आजकल के चेले लोग अपने गुरु के पास जाते हैं, गुरु को कहते हैं कि मेरे पीछे हाथ घुमा दीजिए, मुझे मंत्र मार के फल दे दीजिए, कोई श्रीफल दे दीजिए। आजकल लोग चमत्कार चाहते हैं, मेहनत करना नहीं चाहते। और भक्तों आजकल के जो चमत्कार हैं ये और कुछ नहीं है, ये केवल दूसरों की आंखों में धूल झोंकने के बराबर है, ये हाथ चालाकी है। यद्यपि किसी शिष्य को, महाराज परीक्षित जैसे परीक्षित को भी जब कुछ मांगना हुआ तो क्या कहा, श्रोतुम इच्छामि, मैं सुनना चाहता हूँ। एक बात याद रखिए, परीक्षित की तरह जिस व्यक्ति की सुनने की इच्छा होगी, जो सुनना चाहेगा, जिसकी सुनने में रुचि होगी, उसका उद्धार निश्चित है। दुनिया में जितने भी प्रॉब्लम, कलह, क्लेश, झगड़े होते हैं वो इसीलिए होते हैं क्योंकि हमारी सुनने की इच्छा नहीं होती। जो सुनने की इच्छा रखता है, जिनके अंदर सुनने का गुण है, उसके अंदर सारे गुण आ जाएंगे। यदि कोई कहे कि मेरा बेटा बहुत अच्छा है, ये चिल्ड्रंस प्रोग्राम था ना, उसके ऊपर मैं कह रहा हूँ, मेरा बच्चा बहुत अच्छा है, मेरा बच्चा बच्चा बहुत अच्छा दिखता है, मेरा अच्छा बहुत अच्छा बोलता है, मेरा बच्चा बहुत अच्छा नाचता है, मेरा बच्चा बहुत अच्छा खाता है, लेकिन एक प्रॉब्लम है क्या, मेरा बच्चा किसी की सुनता नहीं है। मेरा बच्चा किसी की, माँ बाप की नहीं सुनता, गुरु की नहीं सुनता, किसी की नहीं सुनता। अब बताइए, सारे गुण यदि किसी बच्चे में हो, यदि यदि परंतु यदि किसी का न सुने, किसी का यदि वह नहीं सुनता है, तो वह सारे गुणों के ऊपर पानी फेर देता है।
दूसरी ओर दूसरी ओर यदि किसी बच्चे में कोई गुण न हो लेकिन सुनने का गुण हो, मेरा बच्चा अच्छा गाता नहीं है, बोलता नहीं है, दिखता नहीं है, श्लोक भी याद नहीं करता है, कोई बात नहीं, लेकिन हाँ मेरा बच्चा सुनता है। भक्तों, ये सुनने का गुण यदि किसी में है तो सारे गुण अपने आप आ जाएंगे। इसलिए अपने जीवन में सुनने का गुण डेवलप करें। एक बात याद रहे, चाहे स्कूल कॉलेज या भागवत में, जिसके अंदर सुनने का गुण होता है, जो अच्छे से सुनता है वही प्रोग्रेस करता है। इसलिए चाहे बच्चे हो चाहे बड़े हो, हमें सुनने में अपनी रुचि बढ़ानी चाहिए। इसलिए ना कहते ना, एक दो बच्चे बात कर रहे थे कि भाई बता चल, भगवान ने मुंह एक दिया, कान दो क्यों दिए? दूसरे बच्चे ने कहा चश्मा पहनने के लिए। अब बच्चे में भी बुद्धि बहुत होती है, बोले चश कान न होते तो चश्मा कैसे पहनते? लेकिन वास्तव में भगवान ने कान दो इसलिए दिए क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा सुनो, और मुंह एक ही दिया, ये बंद रखो। बोलना है तो केवल कृष्ण कथा, कृष्ण का नाम बोलो, और अन्यथा अपने कानों से ज़्यादा से ज़्यादा सुनो। महाराज परीक्षित कहते हैं कि भगवंत है सर्वशक्तिमान, श्रोतुम इच्छामि, कृपया करके मुझे आप कुछ सुनाओ। और तो सुखदेव जी ने कहा क्या सुनना चाहते हो? भगवन श्रोतुमिच्छामि। श्रोतुम इच्छामि क्या? तो कहते हैं हरे अद्भुत कर्मणा, हरे अद्भुत कर्मणा। सुखदेव जी, मैं हरे हरि के अद्भुत कर्म की कथा सुनना चाहता हूं, अर्थात हरि की अद्भुत लीला सुनना चाहता हूं। भक्तों, हम जो कार्य करते हैं वे कार्य संसार के कर्म बंधनों में, तीनों गुणों में बंधे हुए होते हैं, और भगवान जो कार्य करते हैं वो स्वतंत्र गति से होते हैं। इसलिए भगवान की जो लीला जो है ना, वे अद्भुत है। भगवान श्री कृष्ण जब भी कोई लीला करते हैं तो उसमें कुछ ना कुछ अद्भुतता होती है। तो यहाँ पर महाराज परीक्षित कहते हैं कि मुझे मुझे भगवान की अद्भुत लीला सुनाइए। किसकी? हरे हरि की अद्भुत लीला सुनाइए। बोले कौन सी अद्भुत लीला? तो कहते हैं अवतार कथा माध्याम, अवतार कथा माध्याम, माया मत्स्य विडंबनम।
हे प्रभु, अवतार कथा माध्यम, माध्यम ने आद्याम, सबसे जो आदि कथा है, मतलब जो प्रथम कथा, जो भगवान की प्रथम अवतार है, जो भगवान की प्रथम लीला है, सो प्रथम अवतार प्रथम लीला, ऐसे मत्स्य अवतार की कथा आप हमें सुनाइए। इस श्लोक के अनुसार भगवान श्री विष्णु का प्रथम अवतार मत्स्य अवतार माना गया है। इसलिए कहते हैं अवतार कथाम आद्याम, आदि मत्स्य अवतार सबसे पहला अवतार है। लेकिन भागवत के अनुसार हम देखेंगे तो इस मत्स्य अवतार के पहले वामन अवतार हुआ, उसके पहले नरसिंह अवतार, अजीत अवतार, अनेकों अवतार हुए। तो यद्यपि मत्स्य अवतार के पहले अनेकों अवतार हुए, फिर भी महाराज परीक्षित शुकदेव जी को मत्स्य अवतार को प्रथम अवतार क्यों कहते हैं? और भक्तों, इसकी पूर्ति करते हुए जयदेव गोस्वामी को यदि हम याद करें, सो जयदेव गोस्वामी ने गीत गोविंद गोविंद में दस अवतार स्त्रोत लिखे। उन दसों अवतार में सबसे पहला नाम मत्स्य अवतार का लिया। तो जयदेव जी के अनुसार भी मत्स्य अवतार प्रथम है, परीक्षित के अनुसार भी मत्स्य अवतार प्रथम है। लेकिन जब हम कथा सुन रहे हैं तो मत्स्य अवतार के पहले वान वामन अवतार हुआ, वराह हुआ, नरसिंह, अनेकों अवतार हुआ। तो इसे हमें ऐसे समझना है कि ये मत्स्य अवतार ब्रह्मा जी के एक दिन के बाद, अर्थात सतयुग, त्रेता, द्वापर और कली, ये चार युग बीतते ना, सतयुग, त्रेता, द्वापर और कली, ये चार युग बीतने के बाद फिर से सतयुग प्रारंभ होता है, सतयुग, द्वापर, त्रेता, कली। तो ये चतुर्युग का समाप्त होने के बाद ये वर्तमान में जो चतुर्युग चल रहा है, इस वर्तमान के चतुर्युग का प्रथम अवतार है। तो वर्तमान के चतुर्युग का प्रथम अवतार है, इसलिए मत्स्य अवतार को प्रथम या आदि अवतार कहा गया। तो यहाँ पर कहते हैं अवतार कथा माध्यम माया मत्स्य विडंबनम। हे शुकदेव जी, माया मत्स्य विडंबनम, आप उस मत्स्य अवतार की कथा सुनाइए जो माया से भगवान ने प्रकट किया। यहाँ पर एक शब्द आया माया मत्स्य। भक्तों, भगवान की अनेकों प्रकार की शक्ति है। भगवान की दो प्रकार की माया है, एक है महामाया, दूसरी है योग माया। भगवान महामाया के द्वारा इस संसार की सृष्टि करते हैं, भगवान महामाया के द्वारा इस संसार को चलाते हैं, और भगवान योग माया के द्वारा अपने आप को चलाते हैं।
तो भगवान की ये दोनों माया जो शक्ति है भगवान की है, लेकिन बहिरंगा माया शक्ति के द्वारा जगत और योग माया के द्वारा स्वयं भगवान अपने आप को चलाते हैं। माया महामाया भगवान के बाहर रहती हैं, योग माया भगवान के अंदर रहती हैं या भगवान के धाम के अंदर रहती हैं। सो यहाँ पर परीक्षित महाराज कहते हैं कि योग माया से माया मत्स्य अनुकरणम, भगवान ने अपनी योग माया से मत्स्य रूप जो धारण किया उस मत्स्य अवतार की कथा सुनाओ, अथवा अपने योग माया के प्रभाव से मछली का अनुकरण किया, अर्थात मछली की एक्टिंग जो भगवान ने की। अब हमारे भगवान तो सारी एक्टिंग जानते हैं, सबसे बड़ा नटराज जो है ना, हाँ, ये कृष्ण है, सारा सारे एक्ट कर लेते हैं। सो योग माया से जिन्होंने मछली की एक्टिंग की उस भगवान की आप कथा सुनाई है। मानो परीक्षित महाराज कहे कि मान लो सुखदेव गोस्वामी कहे कि भाई आपको अकस्मात अचानक ये मत्स्य अवतार कथा सुनने की कैसे इच्छा कैसे हो गई? हम लोग लाइन टू लाइन भगवान के अवतारों की कथा सुन रहे थे, उसमें अचानक से कोई लिंक विंग नहीं है, अचानक से महाराज परीक्षित मत्स्य अवतार के बारे में सुनना चाहते हैं। तो श्रीधर स्वामी ने प्रश्न उठाया कि अचानक से परीक्षित महाराज को मत्स्य अवतार की कथा सुनने की इच्छा कैसे हो गई? तो इसका उत्तर देते हुए कहते हैं कि वामन अवतार की कथा सुनकर महाराज परीक्षित को मत्स्य अवतार की याद आ गई। थोड़ा बहुत सुना था, ज़्यादा नहीं जानते, थोड़ा बहुत सुना था। तो वामन अवतार सुनकर परीक्षित को मत्स्य अवतार की याद आ गई। कैसे याद आ गई? बोले वामन अवतार और मत्स्य अवतार दोनों सदृश हैं। जैसे बलि महाराज का उद्धार करने के लिए भगवान वामन रूप धारण किए और भिखारी बन गए। भक्तों, भिखारी बनना, भिक्षुक बनना ये कोई अच्छी बात नहीं है। संसार में बहुत गर्हित काम है, बहुत नीचा काम है किसी से भीख मांगना, भिक्षुक बनना। तो जैसे बलि महाराज का उद्धार करने के लिए भगवान अपने स्थान से इतने नीचे आ गए, इतना नीचा गिर गए कि वो भिखारी बने, ठीक उसी प्रकार जिस उद्देश्य से भगवान ने मछली का रूप धारण किया, क्योंकि मछली भी कोई अच्छा पशु नहीं माना जाता है, मछली कोई उत्तम जीव नहीं माना जाता है। अगले श्लोक में महाराज परीक्षित कहते हैं, यदर्थम अदात रूपम मात्स्यं लोक जुगुप्सितम तमः प्रकृति दुर्मशम कर्मग्रस्त इवेश्वरः।
परीक्षित महाराज कहते हैं कि शुकदेव जी, यद अर्थम अदात रूपम, जिसके, जिस उद्देश्य के लिए भगवान कृष्ण ने, भगवान विष्णु ने ददात रूपम, ये जो रूप धारण किया, कृपया करके आप मुझे बताइए। और परीक्षित महाराज कहना चाहते हैं कि भाई चलो, भगवान को कुछ कार्य करना था, किसी अपने शुद्ध भक्त का उद्धार करना था। उद्धार करने के लिए चौरासी लाख योनि थी, अनेकों प्रकार के जीव जंतु थे, अनेकों प्रकार का रूप ले सकते थे। मात्स्यम, मछली का रूप क्यों धारण किया? क्यों भाई? सुखदेव गोस्वामी पूछे मछली का रूप लेने में क्या प्रॉब्लम है? तब परीक्षित कहते हैं मात्स्यम लोक जुगुप्सितम, ये मछली का रूप जो है लोक जुगुप्सितम, लोगों के द्वारा गर्हित ये मछली का रूप है। अर्थात इस भगवान ने मछली का रूप लिया, इस मछली के रूप को देखकर लोक जुगुप्सितम, लोग इसकी निंदा करेंगे। मछली को कोई कोई इतना आदर मान सम्मान नहीं दिया जा सक, जा सकता, या लोग नहीं आदर सम्मान देते हैं। तो लोगों के द्वारा जुगुप्सित, लोगों के द्वारा जो निंदित शरीर है, लोगों के द्वारा जो छोड़ा हुआ, लोग मछली को क्या मानते हैं? कुछ नहीं मानते हैं। और ऐसा शरीर भगवान ने धारण किया। और चलो मछली का रूप धारण तो किया, तमह प्रकृति दुर्मर्शम कर्मग्रस्त इवेश्वर, मछली का रूप धारण करके ऐसी एक्टिंग किए कि मान लो किसी को भी लगता है कि भगवान भी कर्म बंधन में फंस गए हैं और कर्म बंधन में फंसकर भगवान भी मछली बन गए हैं। अब ये भगवान भी अपने कंट्रोल में नहीं है, हमारी तरह भगवान भी गिर चुके हैं और वो भी साधारण मछली बन गए हैं। तो प्रभु यदि आप इसका उत्तर नहीं दोगे तो संसार के लोग समझ नहीं पाएंगे, निंदा करेंगे। इसलिए आप इस बात को विस्तार से बताइए कि भगवान ने ये मछली का रूप क्यों धारण किया। आगे कहते हैं एतन्नो भगवन सर्व, फिर से फिर से महाराज परीक्षित शुकदेव गोस्वामी को संबोधन देते हैं भगवन। यहां पर भी प्रभुपाद लिखते हैं भगवन माने शक्तिमान। महाराज परीक्षित शुकदेव गोस्वामी को बार बार शक्तिमान कह रहे हैं, शक्तिमान। अब शुकदेव जी कर क्या रहे हैं? शुकदेव जी भागवत कथा कर रहे हैं। सो भागवत कथा करने वाले को ये शक्तिमान क्यों कह रहे हैं?
तो इसका अर्थ यह है कि भागवत कथा करने वाला शक्तिमान होता है, या दूसरे शब्दों में भागवत कथा करने के लिए शक्तिमान बनना होगा। कोई रूखा सूखा पतला आदमी जो ठीक से एक स्थान पर आधा घंटा बैठ नहीं सकता, वो कथा क्या करेगा। एक बार हमारे साथ रहने वाला एक लड़का मुझे कहता है, प्रभु मुझे भागवत करना सिखाओ। मैंने कहा तू तीन घंटा एक जगह पर बैठना सीख जा, तीन घंटा एक स्थान पर बैठ नहीं सकते, भागवत क्या बोलेंगे, क्या करेंगे। सो शुकदेव गोस्वामी को शक्तिमान कहा गया। हे शक्तिमान, हे भगवान, एतन्न सर्वम यथावत वक्तुम अर्हसि। प्रभु आप जैसे कथा हुई वैसे कहने में समर्थ हो। यथावत, यथावत माने एज it is, यथावत वक्तुम अर्हसि, आप किसी भी कथा को एज it is कहने में सर्व समर्थ हो। भक्तों, वही वक्ता, वही वक्ता श्रेष्ठ माना जाता है जो किसी भी बीती हुई घटना को या भगवान की कथा को एज it is यथावत प्रस्तुत करे। भक्तों, इस समाज में किसी भी बातों में मिर्च मसाला डालकर प्रस्तुत करने वाले तो बहुत लोग होते हैं, और ख़ास करके माताएं हैं कि भाई किसी से बात सुनी तो उसमें कुछ अपना मिर्च मसाला डाला, फिर उसको आगे करके भेजा, फिर आगे भेजा, फिर आगे भेजा। एक बहुत अच्छा वीडियो आया था, आजकल ये सोशल मीडिया में कुछ कुछ बातें बहुत अच्छी आती हैं। एक आदमी ने ना पचास लोगों को ऐसे राउंड में खड़ा रखा, पचास लोगों को ऐसे राउंड में खड़ा किया, और उस आदमी ने एक व्यक्ति के कान में कुछ बात कही, उस आदमी ने दूसरे को बात सुनाई, उसने तीसरे को, तीसरे ने चौथे को, चौथे ने पांचवें, छठे, सातवें, ऐसे करते करते फिर पचासवें आदमी के पास जो बात पहुंची वो उसने पहले आदमी को सुनाई। तो पहले आदमी ने जो बात कही थी और पचासवें आदमी के पास पहुंची, उस बात में जमीन आसमान का अंतर हो चुका था। इस दुनिया में लोगों की हालत ऐसी है कि जो भी सुनते हैं उसमें अपनी बुद्धि, अपना मन, अपना स्वार्थ जोड़कर आगे बोलते हैं। लेकिन उत्तम वक्ता वो है जो आचार्यों के द्वारा कही गई बातें, शास्त्र की बातें एज it is दूसरों के बीच में बोलता है। अब हम नहीं देखते भगवत गीता में कृष्ण ने कहा कि सर्वधर्मान परित्यज्य माम एकम शरणम व्रज। हे अर्जुन, सभी छोटे मोटे धर्मों को छोड़कर मुझ कृष्ण की शरण ग्रहण करो। लेकिन आजकल के कुछ लोग गीता, कृष्ण ने जो कही वही गीता बोलते हैं, लेकिन गीता के एंड में जब आते हैं तो कहते हैं सर्वधर्मान परित्यज्य मम बाबा शरणम व्रजः।
सर्वधर्मान परित्यज्य मम बापू शरणम व्रज। तो कहने का अर्थ यह है कि ये एज it is नहीं है। एज it is माने यथावत जो भगवान ने कहा था, जो किया था। तो परीक्षित कहते हैं शुकदेव जी आप यथावत कथा बोलने में समर्थ हो, इसलिए उत्तम श्लोक चरितम, इसलिए आप उत्तम श्लोक भगवान श्री कृष्ण के चरित्र को सुनाइए। मानो शुकदेव गोस्वामी कहे कि भैया आप कृष्ण कथा और कृष्ण के इस मत्स्य अवतार की कथा ही सुनना क्यों चाहते हो? तो बहुत सुंदर तीसरे श्लोक में कहते हैं उत्तम श्लोक चरितम, भगवान श्री विष्णु की ये मत्स्य अवतार की कथा, ये मत्स्य चरित्र सर्वलोक सुखावहम, ये कथा सर्वलोक सुखावहम, सभी लोकों में रहने वालों को सुख देती है या इस दुनिया में रहने वाले सभी लोगों को सुख प्रदान करने वाली है। ये मत्स्य अवतार की कथा, ये भगवान श्री कृष्ण का ये चरित्र। इस प्रकार महाराज परीक्षित ने जब जिज्ञासा की तो शुकदेव गोस्वामी कथा करना प्रारंभ किए। शुकदेव गोस्वामी कहते हैं कि सबसे पहले परीक्षित मैं तुम्हें यह सुनाऊंगा कि भगवान अवतार क्यों लेते हैं, जनरली भगवान इस धरती पर क्यों आते हैं, इस बात को मैं आपको पहले डिटेल में बताऊं। ये श्लोक मुझे आपको दिखाना होगा। मान लो महाराज परीक्षित कहे कि भगवान के अवतार का कारण बताइए, तो शुकदेव गोस्वामी इस पांचवें श्लोक में भगवान के अवतार का कारण बताते हुए कहते हैं, गोविप्र, पहले तो श्री शुक उवाच, गोविप्र सुर साधूनां छंदसामपि चेश्वरः रक्षामि छंस्तनूर्दत्ते रक्षामि छंस्तनुदत्ते धर्मस्यार्थस्य चैव हि धर्मस्या अर्थस्य चैव हि। इस श्लोक में भगवान डिटेल में बता रहे हैं कि शुकदेव गोस्वामी कहते हैं कि भगवान इस धरती पर क्यों आते हैं। भगवान के इस धरती पर आने का सबसे पहला कारण, इसमें लगभग सात कारण बताए गए हैं। सबसे पहला कारण है गौ।
गो का अर्थ होता है गाय माता, गौ माता। भगवान इस धरती पर अवतार लेते हैं, भगवान इस धरती पर आते हैं, उसका सबसे पहला कारण है गौ। गाय माता की रक्षा करने के लिए, गायों को बचाने के लिए या गायों को सुख देने के लिए, उनकी सेवा करने के लिए भगवान इस धरती पर आते हैं। srila prabhupada जी ने बहुत स्ट्रांग शब्दों में लिखा है, भगवान कृष्ण गाय और ब्राह्मणों की सेवा करने में सदैव उत्सुक रहते हैं और इसीलिए भगवान स्वयं ग्वाल बाल बनकर इस धरती पर आते हैं। कृष्ण खुद ग्वाला बनते हैं और ग्वाल बाल बनकर गाय और बछड़े की रक्षा करते हैं, उनसे प्रेम करते हैं। सो इस प्रकार भगवान गौ माता की। सो सबसे पहले है गाय की रक्षा करने के लिए या गाय को सुख देने के लिए। दूसरा है विप्र। भगवान के अवतार का दूसरा कारण विप्र। सुखदेव जी कहते हैं विप्र माने ब्राह्मणों की रक्षा करने के लिए। srila prabhupada कहते हैं कि धर्म जीवन के उद्देश्य की पूर्ति करने के लिए, अर्थात मुक्ति प्राप्त करने के लिए या भगवान का धाम वैकुंठ प्राप्त करने के लिए वैदिक ज्ञान की रक्षा करनी होगी और वैदिक ज्ञान की रक्षा तब तक नहीं हो पाएगी जब तक गाय और ब्राह्मणों की रक्षा नहीं होगी। अर्थात भगवान का धाम प्राप्त कराने के लिए इस दुनिया में दो वस्तु है, एक है गाय और दूसरे है ब्राह्मण। ब्राह्मण का अर्थ कंप्लीट समझ लेना उचित है। ब्राह्मण माने जो ब्रह्म को जानते हैं, जो भगवान की शुद्ध भक्ति करते हैं। सो गो और विप्र, भगवान गाय की रक्षा या गाय को प्रेम देने के लिए, विप्र माने ब्राह्मण की रक्षा, ब्राह्मण को प्रेम देने के लिए। तीसरा है सूर, अर्थात भगवान इस धरती पर प्रकट होते हैं। तीसरा कारण है सूर। सूर माने देवता। देवता को सूर क्यों कहते हैं? क्योंकि देवता सुरा पीते हैं। सुरा माने ताजे ताजे फल का जूस, सोम रस पीते हैं, इसलिए देवता को सूर कहते हैं। तो सूर देवताओं की रक्षा करने के लिए भगवान आते हैं और इसका प्रमाण भागवत में इंद्रियारी व्याकुलम लोकम मुड़यंती युगे युगे। तो इस प्रकार तीसरा कारण है सूर, देवताओं की रक्षा करने के लिए। आप कहोगे भगवान देवताओं की रक्षा क्यों करते हैं? इवन देवता कभी-कभी बड़े-बड़े अपराध या पाप कर बैठते हैं, फिर भी भगवान देवताओं की रक्षा करते हैं। क्यों? क्योंकि देवता भगवान की सेवा में लगे हुए हैं।
वे भगवान के शुद्ध भक्त हैं, भगवान की सेवा में लगे हैं। कभी कभार गलती मिस्टेक हो जाए तो भगवान क्षमा कर देते हैं, लेकिन देवताओं की रक्षा और देवताओं को प्रसन्न करने के लिए भगवान आते हैं। सो हमें ये भी ध्यान रखना चाहिए कि भगवान जिनके लिए अवतार लेते हैं उनको हमें कभी भी परेशान नहीं करना चाहिए। वो है गाय, ब्राह्मण और देवता। आगे कहते हैं साधु नाम। चौथा कारण है साधु नाम। गो, विप्र, सूर, चौथा है साधु नाम। भगवान आते हैं साधुओं की रक्षा या फिर साधुओं को सुख देने के लिए, साधुओं को प्रसन्न करने के लिए। कितने हुए? एक, दो, तीन, चार। अब पांचवा है छंद सा। छंद साम का अर्थ है वेद। भगवान छंद माने वेद, वेदों की रक्षा करने के लिए भगवान इस धरती पर आते हैं। वेद के प्रायः मंत्र छंदों में बने हुए हैं। दीर्घ छंद, शार्दुल, शार्दुल विक्रीड छंद, ऐसे अनेकों छंद हैं। तो छंद में वेद हैं, इसलिए छंद की रक्षा करने के लिए, वेदों की रक्षा करने के लिए भगवान आते हैं। रक्षामी छंदस्तुर्धत्ते। और फिर आगे कहते हैं धर्म। धर्म की रक्षा करने के लिए भगवान आते हैं। जब जब धर्म की हानि होती है सो धर्म की रक्षा करने के लिए भगवान इस धरती पर उतरते हैं। और फिर अंत में कहते हैं अर्थस्य। अर्थ माने धन, अर्थात अपने भक्तों के धन की रक्षा करने के लिए, अर्थात भक्तों के पास जो संपत्ति है, जो धन है, जो भी अर्थ, अर्थ की दृष्टि से जो कुछ भी है, उस अर्थ की रक्षा करने के लिए भगवान इस धरती पर आते हैं। तो कितने हुए? गो, विप्र, सूर, साधुनाम, छंद, धर्म और अर्थ। छः, छः हो ना, छः सात जो भी है। तो शुकदेव गोस्वामी ने प्रारंभ में कह दिया कि हे परीक्षित, भगवान इस प्रकार से जीवों की, अपने भक्तों की रक्षा करने के लिए इस धरती पर आते हैं। और जब धरती पर आते हैं तो उच्चावचेषु भूतेषु चरण वायुर ईश्वर। तो भगवान अपने कार्य के अनुसार रूप धारण करते हैं। जैसे हिरण्यकश्यपु को मारना था तो वरदान कुछ ऐसा था कि न पशु से मरूं न मनुष्य से मरूं। तो पशु भी न मार सके, मनुष्य भी न मार सके, अस्त्र भी न मार सके, शस्त्र भी न मार सके। तो भगवान ने सोचा किस रूप से मैं उनको मारूंगा। तो उस कार्य के लिए भगवान ने नरसिंह अवतार धारण किया। तो जैसे जैसे कार्य होते हैं वैसे वैसे भगवान रूप धारण करते हैं। सिद्धांत यहाँ पर शुकदेव जी कहते हैं कि उच्चावचेषु भूतेषु चरण वायुर ईश्वर। भगवान कभी ऊंचा रूप लेकर आते हैं तो कभी नीचा रूप लेकर आते हैं, जैसे आज मछली का रूप लेकर आए।
परंतु शुकदेव जी कहते हैं चाहे भगवान ऊंचा रूप धारण करे या नीचा रूप धारण करे, भगवान की गरिमा को कोई फर्क नहीं पड़ता। जैसे कवि लोग कहते हैं ना कि गरुड़ गरुड़ कितना भी नीचे आ जाए, गरुड़ तो गरुड़ ही रहता है, और कौवा कितना भी ऊपर चला जाए, कौवा कौवा रहता है। गरुड़ की गरिमा को कोई ठेस नहीं पहुंचती। तो यहां पर और एक दृष्टांत देते हैं, वायुर ईश्वर। शुकदेव जी कहते हैं जैसे वायु, जैसे हवा, हवा जो है कभी-कभी परफ्यूम की दुकान से होकर निकलती है तो वो परफ्यूम की सुगंध उस हवा के साथ जुड़ जाती है, लेकिन वो हवा उस परफ्यूम में आसक्त नहीं रहती। कुछ देर तक वो परफ्यूम की सुगंध उस हवा के साथ उड़ती है और फिर परफ्यूम छूट जाता है और हवा अपने आप बहने लगती है। तो कभी वो वायु, कभी हवा परफ्यूम की सुगंध को लेकर उड़ती है, तो कभी वही वायु किसी दुर्गंध को लेकर उड़ती है। चाहे सुगंध हो चाहे दुर्गंध हो, हवा की उसमें कोई आसक्ति नहीं होती। थोड़ी देर वह वायु हवा उस सुगंध के साथ रहती है, फिर छोड़कर अपने आगे निकल जाती हैं। थोड़ी देर वो वायु दुर्गंध के साथ रहती हैं, फिर उसे छोड़कर अपने आगे निकल जाती हैं। ठीक उसी प्रकार भगवान गो विप्र सुर साधु नाम छंद साम धर्म और अर्थ की रक्षा करने के लिए कभी अच्छा रूप धारण करते हैं तो कभी बुरा रूप धारण करते हैं। जैसे हवा सुगंध और दुर्गंध को लेकर बहती है, लेकिन उसमें वह आसक्त नहीं रहती, उसमें हवा को कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक उसी प्रकार भगवान कभी ऊंचा रूप लेते हैं तो कभी मछली जैसा नीचा रूप ले लेते हैं, लेकिन फिर भी भगवान को इसमें कोई अंतर, भगवान को इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता। सो इस प्रकार शुकदेव गोस्वामी ने यह सिद्धांत कहा कि आप ये चिंता मत करो ये कौन सा रूप लिया। और भक्तों, ये मछली का रूप देखकर तो हमारे हृदय में करुणा होनी चाहिए। जब देवी कुंती को ये बात याद आई ना, माँ कुंती स्तुति करते हुए रोने लगी कि प्रभु आपकी संसार के जीवों के ऊपर कितनी कृपा है, आप संसार के जीवों के ऊपर कितनी कृपा करते हैं कि आप संसार के जीवों का उद्धार करने के लिए आ, आ, मछली तक बन जाते हो, सुअर बन जाते हो। हमने देखा है कि भगवान अपने भक्तों के लिए कभी सुअर तो कभी मछली तक बन जाते हैं। तो माया विडंबनम, वहां पर भी देवी कुंती ने कहा था कि ये तो बड़ी विडंबना है प्रभु, इतना सुंदर स्वरूप है आपका, इतना सुंदर रूप है, लेकिन अपने भक्तों के लिए मछली और सुअर बनने के लिए भी आप देरी नहीं करते हैं, आप तुरंत वह बन जाते हैं।
तो भक्तों, एक दृष्टि से भगवान का इस प्रकार का रूप धारण करना ये भगवान की करुणा ही है, ये भगवान की कृपा ही है। उस करुणा के स्वरूप भगवान ने ये मछली का रूप धारण किया। भक्तों, जैसे भगवान वराह के अवतार दो बार हुए, वैसे मत्स्य अवतार भी दो बार हुआ। पहला मत्स्य अवतार दो श्लोक में शुकदेव गोस्वामी कहते हैं कि आसीत अतीत कल्पांते, एक मत्स्य अवतार हुआ था, हो चुका था, वो कब हुआ? तो कहते हैं आसीत अतीत कल्पांते ब्राह्मो नैमित्तिको लयः। चार प्रकार के प्रलय होते हैं, चार प्रकार के प्रलय होते हैं, नैमित्तिक प्रलय, प्राकृतिक प्रलय, स्थायी प्रलय और आत्यंतिक प्रलय। हमारे मन में तो एक ही था कि प्रलय माने प्रलय, लेकिन प्रलय भी चार प्रकार के होते हैं, नैमित्तिक, प्राकृतिक, स्थायी और आत्यंतिक। कल हम विस्तार से सुनेंगे, लेकिन नैमित्तिक प्रलय, शुकदेव गोस्वामी कहते हैं कि नैमित्तिक प्रलय का समय था और उस नैमित्तिक प्रलय के दौरान ब्रह्मा जी को नींद आ गई। तो आसीत अतीत कल्पांते, पिछले कल्प में ब्राह्मो नैमित्तिको लय, नैमित्तिक प्रलय के समय ब्रह्मा जी को निद्रा आई और समुद्रोपलु तत्र लोका भूरा दयो नृपः, और उस समय ये सारा संसार समुद्र में डूबा और ये संसार तबाह हुआ। लेकिन कालक्रम से ब्रह्मा जी को नींद आने पर ब्रह्मा जी के मुख से, ब्रह्मा जी के हाथों में वेद होते हैं ना, ब्रह्मा जी के हाथ से सारे वेद गिर गए। और ब्रह्मा के हाथों से वेद गिरते ही हयग्रीव नाम का एक असुर आया और हयग्रीव असुर ने ब्रह्मा के वेदों को चुरा लिया। अब ये असुर भी असुर होते हैं, असुरों को वेद पढ़ने नहीं होते, उसका यही कार्य होता है दूसरों को परेशान हम कैसे करें, पढ़ने के लिए नहीं, ब्रह्मा को परेशान करने के लिए ब्रह्मा जी से सारे वेदों को चुरा लिया, हरण कर लिया। और ज्ञात्वा तद दानवेंद्रस्य, और उस समय जब भगवान को पता चला तो ददार शफरी रूपम भगवान हरि ईश्वर, तो भगवान हरि ने शफरी रूपम, शफरी माने मछली का रूप धारण किया और मछली का रूप धारण करके उस हयग्रीव असुर का वध किया। और ब्रह्मा जी की जब निद्रा खुली तो भगवान ने ब्रह्मा जी के हाथों से जो वेद चुरा लिए गए थे वो वेद ब्रह्मा को वापस प्रदान कर दिए। इस प्रकार एक बार मत्स्य अवतार हो चुका है, जो कथा ये संक्षिप्त में शुकदेव गोस्वामी ने सुनाई। लेकिन अब जो दूसरा मत्स्य अवतार होने वाला है, जो मुख्य मत्स्य अवतार, ये मत्स्य अवतार इस इस कल्प के प्रारंभ में ये मत्स्य अवतार हुआ था और महाराज सत्यव्रत जैसे शुद्ध भक्तों के ऊपर कृपा करने के लिए भगवान का ये सुंदर मत्स्य अवतार हुआ। कहते हैं कि तत्र राजर्षि कश्चित नामना सत्यव्रतो महान नारायण परो तपत तपः स सलिलासना। कहते हैं कि सत्यव्रत नाम के एक राजा थे और वे राजा दक्षिण भारत में रहते थे और भगवान के परम भक्त थे, नारायण परायण, अर्थात जिनके प्राण ही भगवान नारायण थे, अपने प्राण भगवान नारायण में जिन्होंने रख दिए थे, अर्थात रात दिन जो भगवान नारायण का स्मरण करते थे। तो ऐसे सत्यव्रत नाम के राजा शलील आसन, भोजन भोजन छोड़कर केवल जल पीकर तपस्या कर रहे थे, भजन कर रहे थे। ये कब की बात है? पूर्व कल्प के अंत में, अंतिम चतुर्युग के पूर्ण होने की ये बात है। अर्थात इसके पहले का जो कल्प, वर्तमान जो कल्प है, इसके पहले का जो कल्प है, उस कल्प के अंत में, उस कल्प का एंड होने में केवल नौ दिन बचे हैं और नौ दिन के बाद पूरा संसार तबाह होने वाला है। केवल नौ दिन बचे हैं। उस नौवे दिन नौवे दिन पहले ये घटना घटी। सत्यव्रत नाम के राजा जल पीकर तपस्या कर रहे थे। यो अवस्मिन महाकल्पे तनय स विवस्वत श्राद्ध देव इति ख्यातो मनुत्वे हरिणार्पिता। थोड़ा सा भविष्य बता देते हैं कि ये वही सत्यव्रत राजा है जो सत्यव्रत राजा आ, अगले मनवंतर में श्राद्ध देव मनु बनेंगे, अर्थात अगले मनवंतर में वे विवस्वान के पुत्र होंगे और मनवंतर के राजा मनु होंगे। तो ऐसे महाराज सत्यव्रत की कथा प्रारंभ करते हैं कि एकदा कृत मालाया, एक दिन महाराज सत्यव्रत पानी पीकर व्रत कर रहे थे और कृतमाला नाम की नदी में वो स्नान किए और स्नान करके सूर्य देवता को जल तर्पण कर रहे थे। सुखदेव जी कहते हैं एकदा कृतमालायाम कुर्वतो जल तर्पतम, सूर्य देव को जल अर्पण कर रहे थे और तस्या अंजलि उदके कश्चित सफरिये काभ यद्यत, उस समय उन्होंने हाथ में जैसे ही ऐसे जल पकड़ा तो उनके हाथों में एक छोटी सी मछली आ गई। मछली आई तो राजा सत्यव्रत उस मछली को ऐसे छोड़ने गए तो वो मछली जो है चिल्लाने लगी, वो मछली रोने लगी।
और जैसी मछली रोने लगी, चिल्लाने लगी और मनुष्य भाषा में बोलने लगी, तब महाराज सत्यव्रत उस मछली की भाषा को सुनने लगे। परीक्षित ने पूछा कि वो मछली क्या बोलने लगी। सुखदेव जी कहते हैं बहुत सुंदर, ये भगवान मछली बनकर आए हैं और भगवान ने बहुत सुंदर शब्द कहे, ऐसे सुंदर शब्द कहे कि सत्यव्रत उस मछली को लेकर घर पर गए। यद्यपि सत्यव्रत राजा डिवोटी हैं, शुद्ध भक्त हैं, शुद्ध भक्त न तो मछली खाते हैं और न तो मछली को अपने घर पर रखते हैं, लेकिन फिर भी मछली को अपने घर पर लेकर आए। कारण भगवान के सुंदर शब्द। तो एक भक्त और भगवान के बीच एक कुछ वार्तालाप होगी और एक बहुत सुंदर लीला होगी, और इस लीला के दौरान भगवान गो विप्र सुर साधुनाम छंदसाम धर्म और अर्थ की रक्षा कैसे करेंगे, ये सारी कथा हम आने वाले दिनों में सुनेंगे। आज प्रथम दिन था, श्री गणेश कर दिया और प्लेटफॉर्म बना दिया, मूड बना दिया। कल से हम इस कथा को वेग प्रदान करेंगे और मछली के बारे में, इस अवतार के बारे में। भक्तों, ये मछली का जो अवतार है ना, मछली बनकर भगवान ने जो जो उपदेश किया उसका एक पुराण ही बन गया, जिसका नाम हुआ मत्स्य पुराण। एक बहुत बड़ा पुराण है मत्स्य पुराण। ये मत्स्य पुराण और कुछ नहीं, भगवान मत्स्य ने अपने मुख से जो कथा सुनाई, उपदेश दिया, वही है मत्स्य पुराण। तो ये सारी बातें हम सुनेंगे। सो आप सभी भक्तों का धन्यवाद। सारे भक्त समय निकाल कर भाव से, धैर्य से इस कथा का श्रवण किए। और विशेष धन्यवाद जाजल परिवार का, mumbai निवासी विनोद राय जी, हंसा माता जी और उनकी दोनों सुपुत्री जयश्री माता और स्वाति माता, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ग्रंथराज Shrimad Bhagvatam महापुराण के, श्री मत्स्य अवतार के, srila prabhupada के, निताई गौर प्रेमानंदे।